Welcome back my all friends. आज मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया हूँ OnePlus 7 Pro के ऊपर। OnePlus 7 Pro में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है crash dump mode. इसमें बहुत सारे मॉडल्स में ये प्रॉब्लम आ रही है OnePlus के, OnePlus 7, OnePlus 7T, OnePlus 7 Pro, काफ़ी मॉडल्स में ये प्रॉब्लम आ रही है इस टाइम। तो इसका सोल्यूशन मैं लेकर आया हूँ। ये अगर सॉफ्टवेयर से आप करते हैं तो सॉफ्टवेयर से हो जाता है कई बार, अगर सॉफ्टवेयर से नहीं होता है तो ये हार्डवेयर से ही रिपेयर करना पड़ेगा। अगर आप खुद से रिपेयर करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं वीडियो में। अगर आप कस्टमर्स हैं तो आप हमसे रिपेयर करा सकते हैं। आपको पूरी डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप हमसे कांटेक्ट करके अपना फ़ोन रिपेयर करा सकते हैं। तो चलिए चलते हैं वीडियो की ओर, किस तरह से हमने इसको रिपेयर करा है हम आपको दिखाते हैं इस वीडियो के ज़रिए से कि आप कैसे, अगर आप रिपेयर करने वाले इंजीनियर्स हैं या फिर रिपेयर करने वाले टेक्नीशियंस हैं तो खुद भी कर सकते हैं, वरना आप हमें कोरियर करके अपना फ़ोन रिपेयर करा सकते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या किया, सबसे पहले हमने मेन बोर्ड को निकाल लिया है। मेन बोर्ड में आप ये देख सकते हैं ये इसकी रैम है। ज़्यादातर केस में रैम ख़राब होती है तो रैम रिमूव कर दी है। इसके बाद ये सीपीयू है जो उसका प्रोसेसर होता है। प्रोसेसर भी हमें निकालना पड़ता है क्योंकि रैम इसी के ऊपर है। तो दोनों जब हम अगर रैम रिप्लेस करेंगे तो हमें सीपीयू निकालना ज़रूरी होता है इस फ़ोन के अंदर, क्योंकि सभी पेस्टेड होता है तो हमें एक बार इसको रिमूव करना होता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं हमने सीपीयू को निकाल करके रीइंस्टॉल कर दिया है और ये हमने रैम इसकी चेंज कर दी है। तो हर केस में अलग अलग होता है, कई बार रैम चेंज करनी पड़ती है, कई बार नहीं करनी पड़ती। तो यहाँ पर अभी आपको दिखाता हूँ सेकंड कैमरा पर। सेकंड कैमरा पर आप यहाँ देख सकते हैं ये हमारा OnePlus 7 Pro का बोर्ड है। सीपीयू और रैम हमने इंस्टॉल कर दी है। वीडियो को हमने बहुत शॉर्ट में बनाया है क्योंकि ज़्यादा लंबी वीडियो में टाइम ज़्यादा ख़राब होता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमने इसको री इंस्टॉल कर दिया है। अभी इसको हम करते हैं चेक, हैंडसेट में लगाकर चेक करते हैं क्या रिज़ल्ट इसका आता है। तो अगर आपके पास कोई भी OnePlus का या सैमसंग का या कोई भी आपका फ़ोन ख़राब है तो आप हमसे रिपेयर करा सकते हैं। आप कोरियर कर सकते हैं कोई सा भी फ़ोन पूरे इंडिया से कहीं से भी। और आपको डिटेल्स और एड्रेस नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप कांटेक्ट करके व्हाट्सएप कर सकते हैं या कॉल कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में नंबर दिए गए हैं। तो यहाँ देखिए फ़ोन हमारा ऑन हो चुका है। तो इस तरह के केस में क्या होता है, कई बार crash dump mode आ जाता है फ़ोन के अंदर, तो लोग इसमें सॉफ्टवेयर कर देते हैं। सॉफ्टवेयर करने से उनका डेटा लॉस हो जाता है, जबकि ज़्यादातर केस में सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं पड़ती और आपका डेटा पूरा बच जाता है। लेकिन अभी इस केस में भी क्या हुआ कि कस्टमर ने पहले कहीं और सॉफ्टवेयर इसके अंदर करा लिया, सॉफ्टवेयर करने के बाद भी इसका crash dump mode नहीं हटा था। तो अभी हमने इसमें हार्डवेयर से काम किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ़ोन बूट होने लगा है और crash dump mode इसमें नहीं आ रहा है। तो crash dump mode के ऊपर हमने और भी वीडियो बनाए हैं पहले, ये आप डिस्क आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर visit करके आप देख सकते हैं इन वीडियोस को। वन प्लस सिक्स का भी हमने वीडियो बनाया हुआ है, काफ़ी सेट हमने रिपेयर किए हैं। यहाँ देखिए ये फ़ोन ऑन हो चुका है क्योंकि इसमें सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर रखा था ऑलरेडी, तो ये स्टार्टअप से आता है, यानी कि जब आप फ़ोन को फॉर्मेट या फ्लैश करते हैं तो स्टार्टिंग से आता है। तो फ़ोन में किसी ने ऑलरेडी फ्लैशिंग की हुई है। तो अगर इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम आपके साथ आती है तो आप अपना हैंडसेट हमें भेजकर रिपेयर करा सकते हैं। सारे कोरियर सर्विसेज हमारे पास उपलब्ध हैं और अधिक जानकारी के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं। नीचे हमारे ऑफिस का नंबर दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, आप व्हाट्सएप पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं और एड्रेस वगैरह ले सकते हैं। तो यहाँ फ़ोन हमारा पूरा बूट हो चुका है। मैं आपको पूरा ऑन करके आगे तक दिखाता हूँ इस वीडियो में। ये फ़ोन भी हमारे पास बहुत दूर से आया है, इंडिया से ही आया। बहुत दूर दूर से हमारे पास फ़ोन कोरियर होके आते हैं इन्हीं काम के, इन्हीं काम के लिए, ताकि इनकी प्रॉब्लम्स दूर हो पाएँ। तो देखिए सक्सेसफुली हमारा फ़ोन ये बूट हो चुका है। होम स्क्रीन पर हम आ चुके हैं इस टाइम। तो ये होम स्क्रीन देखिए कीबोर्ड भी इसका फर्स्ट क्लास चल रहा है, सब कुछ फ़ोन परफॉर्म कर रहा है। तो यहाँ मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार जो मेन बोर्ड हमने लगाया हुआ है। फ़ोन को मैं चार्जिंग में लगा रखा था, हटा देता हूँ। तो यहाँ देखिए इसका जो मेन बोर्ड है वो मैं आपको एक बार और लाइव दिखा देता हूँ। कई बार लोग सोचते हैं फ़ेक वीडियो है, ऐसा है, तो यहाँ कोई फ़ेक वीडियो नहीं होती। जो भी वीडियो होगी जेन्युइन वीडियो होगी। यहाँ आप देख सकते हैं ये इसका हमने सीपीयू इंस्टॉल किया है, रैम एक्सचेंज की है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, बने रहिए welcome zone के साथ। Thank you.